अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Zulfasjaha. आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही आसान रेसिपी शेयर करूँगी और वो रेसिपी में सिर्फ दो चीज़ें ज़रूरत है। वो दो चीज़ अगर आपके पास है तो बस बना डालिए ये Dessert और इसका मज़ा लीजिए। तो वो मेन दो चीज़ें क्या है, वो है दही और चीनी। चीनी के बदले में आप गुड़ भी ले सकते हैं या तो कंडेंस मिल्क भी ले सकते हैं। मेरा मानना ये है कंडेंस मिल्क से इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो इसीलिए मैं कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल करूँगी। तो फ्रेंड्स आगे देखते हैं मैं इसको कैसे प्रिपेयर किया और क्या-क्या किया, चलिए देखते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया 500 ग्राम दही और ये थिक वाला दही है। तो दही लेने के बाद सबसे पहले मैं इसका कवर हटा रही हूँ क्योंकि कप में जो मिलता है वही वाला लाया मैंने। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ कंडेंस मिल्क, साथ में थोड़ा सा इलायची पाउडर दे रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इसको स्किप किया जा सकता है, इसको नहीं देंगे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ग्लास में मिक्स करने में मुझे प्रॉब्लम हो रहा था, इसीलिए बड़ा सा बाउल में ट्रांसफ़र करके इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। मिक्स करने के बाद इसको मतलब इस मिक्सचर को मैं ट्रांसफ़र करूँगी एक मिट्टी का छोटा सा हंडी में। मिट्टी का हंडी में क्यों बना रही हूँ इसको मैं बाद में बताऊँगी आपको एंड में। उसके बाद इसका जो मुंह है फॉइल पेपर से सील कर दे रही हूँ। इसमें ढक्कन भी लगा देंगे तब भी चलेगा। उसके बाद गैस ऑन कर रही हूँ। गैस ऑन करके यहाँ पे दे रही हूँ बड़ा सा जो पैन। देने के बाद यहाँ पे ऐड कर रही हूँ पानी। पानी ऐड करने के बाद इसको ढक्कन लगा देंगे और बस पानी में बॉयल आ जाए तो यहाँ पे देंगे कोई भी स्टैंड या तो ऐसे कोई छोटा कंटेनर का ढक्कन दे दिया और मिक्सचर वाला हंडी को इसमें प्लेस करके इसको thirty to thirty five minutes steam कर लेंगे। 35 मिनट्स के बाद मैं इसको चेक कर रही हूँ। ये देखिए कितना मज़ेदार और कितना बढ़िया हुआ है, फ्लफी लग रहा है। तो इसको उतार के हम इसको रूम टेम्परेचर में लाएंगे, फिर दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो दो घंटे के बाद इसको सर्व करेंगे। ये हमारा तैयार हो गया bhapadoi। फ्रेंड्स यकीन मानिए ये bhapadoi इतना टेस्टी बनते हैं, इतना यमी बनते हैं कि आप जब खाएंगे तो आपको पता चलेगा। और इतना बनाना आसान भी तो है। और इसका जो ट्रेडिशनल तरीका है, दही को पहले छान लिया जाता है, कोई भी कॉटन कपड़ा में रख के उसका जो पानी, एक्सेस पानी निकाल देते हैं, या तो स्ट्रेनर की मदद से एक्सेस पानी निकाल के फिर मीठा कोई भी डाल के मिक्स करके कोई भी कंटेनर में आप इसको स्टीम कर सकते हैं। मैंने इसको मिट्टी के बर्तन में इसलिए बनाया ताकि मुझे वो छानने का झंझट ना हो। और क्योंकि जब स्टीम हो गया था, इसमें पानी था, लेकिन जब इसको फ्रीज किया गया, सारा पानी इस जो मिट्टी का बर्तन है, ये एब्जॉर्ब कर लिया। तो वही वाला टेक्सचर, वही चीज़ हमें मिल गया। तो फ्रेंड्स, आप भी अगर मेरी तरह ऐसे ही छानने का झंझट नहीं करना चाहते तो ये वाला रेसिपी आप ट्राई करें, मिट्टी का बर्तन में बनाएँ और इसका मज़ा लें। और मेरे अगले वीडियो का इंतज़ार करें।